Hello everyone and welcome back to my channel Learners Hub. तो अब गाइस आज हम लोग Thomas Gray के द्वारा लिखी गई उनकी poem Elegy Written in a Country Churchyard के रिमेनिंग पोर्शंस को या उसके रिमेनिंग 16 स्टैंजास को डिस्कस करने जा रहे हैं। और अगर आपने अभी तक इसके फर्स्ट पार्ट को नहीं देखा तो पहले आप लोग उसे जाकर देखिए, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और आप उसे ऊपर आई बटन पर टैप करके भी देख सकते हैं। तो पहले आप लोग उस फर्स्ट पार्ट को देख लीजिए, वरना पोएम का ये पर्टिकुलर पोर्शन आप लोगों को ठीक से समझ में नहीं आएगा। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा पोएम है Elegy Written in a Country Churchyard, इसके रिमेनिंग पोर्शंस को हम लोग शुरू करते हैं। तो इसके सेवनटीन्थ और एटीन्थ स्टांजा में पोएट ये लिखते हैं, Their Lord forbade, not circumscribed alone their growing virtue, but their crimes confined, forbade to wade through slaughter to a throne, and shut the gates of mercy on mankind. The struggling pangs of conscious truth to hide, to quench the blushes of ingenuous shame, or heap the shrine of luxury and pride with incense kindled at the Muse's flame. तो इन लाइंस में their Lord forbade का मतलब है that their poverty didn't allow them और their poverty prevented them from expressing their talents और वर्च्यू। फिर सर्कमस्क्राइब्ड का मतलब है प्रिवेंटेड देम फ्रॉम एक्सप्रेसिंग, यानी उनकी जो गरीबी की कंडीशन थी तो वो उन्हें उनके टैलेंट को एक्सप्रेस करने से रोक रही थी। फिर फोरबेड टू वेड का मतलब है prevented them to walk through the path of bloodshed, यानी उनकी गरीबी ने उन्हें खून खराबे के रास्ते पर जाने से या गलत काम करने से रोक रही थी। फिर स्ट्रगलिंग पैंग्स का मतलब है सच को छुपाने का दर्द सहना या पेनफुल एफर्ट्स लगाना किसी चीज़ को छुपाने के लिए। फिर ट्रूथ टू हाइड का मतलब है सच्चाई को छुपाना या ट्रूथ को हाइड करना। फिर to quench the blushes of ingenuous shame का मतलब है कि शर्म से लाल हो गए अपने फेस को या अपने मुंह को छुपाना। फिर लग्जरी एंड प्राइड का मतलब है अमीर और घमंडी लोग। और लास्टली इंसेंस किंडल्ड का मतलब है वो पेन जो इंस्पायर्ड हुए थे, एनकरेज हुए थे म्यूज गॉडेस के सामने, यानी आर्ट और पोइट्री के गॉडेस के सामने उन अमीर और घमंडी लोगों के प्रशंसा में पोइट्री लिखने के लिए, एज if कि वो अमीर लोग ही कोई भगवान हो। तो गाइस इसके सेवनटीन स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि वो पुअर विलेजर्स अपने गरीबी की वजह से वो अपने टैलेंट्स को या अपने एबिलिटीज़ को एक्सप्रेस नहीं कर पाए, क्योंकि उनकी गरीबी ने उन्हें कभी अलाउ ही नहीं किया और उनके इसी गरीबी की वजह से उन्होंने कभी कोई क्राइम भी नहीं कमिट किया, कोई गलत रास्ते पे नहीं गए, किसी का खून नहीं किया, सिर्फ पावर के लिए या किसी सिंहासन पर बैठने के लिए, क्योंकि उनके पास कभी इतना टाइम ही नहीं था कि वो इन सब चीज़ों के बारे में सोच सके, क्योंकि उनके लिए खाना ही सबसे ज़रूरी चीज़ था। और उनके इसी गरीबी की वजह से वो कोई क्रूर तानाशाह बनने से भी बच गए और उन्होंने कभी भी अपने भीतर इंसानियत के लिए, मैनकाइंड के लिए या ह्यूमैनिटी के लिए अपने भीतर दया के दरवाजे बंद नहीं किए।
फिर इसके एटीन स्टांजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि उनके हम्बल डेस्टिनी की वजह से या उनके गरीबी की वजह से उन्होंने कभी भी सच को छुपाया नहीं, उसे सप्रेस नहीं किया, उन्होंने कभी भी ऐसा कोई गलत काम नहीं किया या ऐसा कोई सिन नहीं कमिट किया कि जिसके वजह से उन्हें अपना मुंह शर्म से छुपाना पड़े। उन्हें ये सब करने की कभी कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी। और इसके साथ ही पोएट ये भी कहते हैं कि उनकी पॉवर्टी की वजह से उन्होंने कभी भी अपने आप को इतना नीचे नहीं गिराया कि उन्हें किसी अमीर या घमंडी व्यक्ति के सामने उनके सम्मान में या उनके प्रशंसा में कोई पोइट्री लिखनी पड़े, जैसे कि वो अमीर लोग ही कोई भगवान हो और उनके सामने पोइट्री लिखें। तो उन्होंने अपने आप को इतना नीचे कभी नहीं गिराया, ना तो पावर के लिए और ना ही किसी और चीज़ के लिए। वो सिंपल चीज़ों में भी खुश थे। तो इससे हमें ये पता चलता है कि पॉवर्टी का एक तो बुरा साइड भी है और दूसरा उसका एक अच्छा साइड भी है। फिर इसके अगले दो स्टैंजास में पोएट ये लिखते हैं, Far from the maddening crowd's ignoble strife, their sober wishes never learned to stray. Along the cool sequestered vale of life, they kept the noiseless tenor of their way. Yet even these bones from insult to protect, some frail memorial still erected nigh, with uncouth rhymes and shapeless sculpture decked, implores the passing tribute of a sigh. तो इन लाइंस में far from the maddening crowd का मतलब है शहर के उन भीड़ भाड़ वाली जगहों से या वैसे लोगों से दूर जो कि सिर्फ पैसा या मटेरियल प्रॉस्पेरिटी के पीछे पागलों की तरह भाग रहे होते हैं। फिर इग्नोबल स्ट्राइक का मतलब है इमोरल कंपटीशन और कन्फ्लिक्ट्स, यानी मन में दूसरों के लिए द्वेष रखकर कम्पीट करना या गलत तरीके से कम्पीट करना। फिर सोबर विशेस का मतलब है सिंपल और मॉडरेट अमाउंट ऑफ विशेस और डिज़ायर्स। फिर कूल सिक्वेस्टर्ड वेल का मतलब है कि उनकी लाइफ बहुत ही शांत और रिफ्रेशिंग थी, बिल्कुल किसी शांत घाटी की तरह जहाँ पर कोई डिस्टर्बेंस ना हो। फिर नॉइजलेस टेनर का मतलब है शांत रास्ते या क्वाइट वेज। फिर दीज बोन्स का मतलब है उन गुजर गए गरीब लोगों की हड्डियाँ या बोन्स जो कि उनके कब्र में मौजूद होते हैं। फिर frail memorial still erected nigh का मतलब है एक छोटा सा या एक पतला सा मॉन्यूमेंट फिर भी उनके कब्र के पास बनाया गया होता है या इरेक्ट किया गया होता है। फिर अनकूथ राइम्स का मतलब है पुअरली रिटन लाइंस और पोएटिक वर्सेस, और शेपलेस स्कल्पचर डेक्ड का मतलब है पुअरली मेड स्कल्पचर और स्टैचू। तो गाइस इसके नाइनटीन स्टांजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि वो पुअर विलेजर्स या वो गरीब लोग वो हमेशा शहर के भीड़ भाड़ से, रिच और पावरफुल लोगों के कंपटीशन से या कन्फ्लिक्ट से और शहर के रेस्टलेस एक्टिविटी से दूर रहा करते थे। वो एक बहुत ही सिंपल या साधारण टाइप का लाइफ जिया करते थे और उनके जो डिज़ायर्स या ख्वाहिशें हुआ करती थी तो वो भी बहुत ही सिंपल, मॉडरेट और प्रॉपर लिमिट्स में हुआ करती थी। और उनके रास्ते यानी जो उन्होंने अपने लाइफ में रास्ते चूज़ किए होते हैं, जो पैथवे उन्होंने चूज़ किए होते हैं, तो वो भी बहुत ही शांत और पीसफुल हुआ करते थे। उनकी लाइफ बिल्कुल ही किसी शांत घाटी की तरह या पीसफुल वैली की तरह हुआ करती थी जहाँ पर कोई भी डिस्टर्बेंसेस ना क्रिएट होते हों। फिर इसके ट्वेंटियथ स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं दैट इवन दो उन गरीब लोगों ने एक अनसीन, एक अननोन लाइफ जिया होता है, बट फिर भी उन गरीब लोगों के कब्र को और उनके हड्डियों को प्रोटेक्ट करने के लिए और उन्हें यूँ ही अटर डिसरेस्पेक्ट से या डिसग्रेस से बचाने के लिए उनके कब्र के पास एक छोटा सा या एक पतला सा मेमोरियल या मॉन्यूमेंट बनाया गया होता है, जिसमें कि उनके याद में कुछ लाइंस भी लिखे गए होते हैं। उतने अच्छे से नहीं, बट फिर भी कुछ लाइंस लिखे गए होते हैं। और प्लस एक स्कल्पचर या एक पुअर सा स्टैचू भी बनाया गया होता है वहीं पास में, जो कि वहाँ से गुजर रहे लोगों के दिल में वो मॉन्यूमेंट्स उनके दिल में एटलीस्ट उन पुअर विलेजर्स के लिए थोड़ा सा सिंपैथी या दया की भावना जगा सके। फिर इसके अगले दो स्टैंजाज में पोएट ये लिखते हैं, Their name, their years, spelled by the unlettered muse, the place of fame and elegy supply, and many a holy text around she strews, that teach the rustic moralist to die. For who to dumb forgetfulness a prey, this pleasing anxious being ever resigned, left the warm precincts of the cheerful day, nor cast one's longing lingering look behind. तो इन लाइंस में अनलेटर्ड म्यूज़ का मतलब है कोई अनएडुकेटेड या इलिटरेट राइटर, यानी कोई अनपढ़ लेखक जिसे कि ठीक से वर्ड्स की स्पेलिंग ना लिखनी आती हो। फिर place of fame and elegy supply का मतलब है कि जिस तरह से कोई अमीर या फेमस व्यक्ति के गुजर जाने पर उनके मेमोरियल्स पर काफ़ी लंबे लंबे पोइटिक वर्ड्स और राइम्स लिखे जाते हैं, बट उन पुअर विलेजर्स के गुजर जाने पर कुछ इलिटरेट राइटर्स ने उन्होंने उन लंबे पोइटिक लाइंस के जगह पर उन्होंने वहाँ उस मेमोरियल में उनका नाम, उनकी उम्र और कुछ बाइबल से बोरो किए गए कुछ कोट्स को लिखा होता है, जिसमें कि काफ़ी सारे स्पेलिंग मिस्टेक्स होते हैं। फिर होली टेक्स्ट का मतलब है बाइबल से बोरो किए गए कुछ कोट्स। फिर स्ट्रू का मतलब है स्कैटर, यानी यूँ ही बस यहाँ वहाँ लिखना। फिर रस्टिक मॉरलिस्ट का मतलब है गांव के रस्टिक या सीधे साधे लोग जो कि दिल के काफ़ी साफ़ और अच्छे होते हैं। फिर डम्प फॉरगेटफुलनेस अ प्रे का मतलब है कि जब कोई गुजर जाता है और वो दुनिया छोड़कर चला जाता है तो कुछ समय के बाद लोग उन्हें भूल जाते हैं और वो लोगों के मेमोरी से वैनिश हो जाते हैं या वो फॉरगेटफुलनेस का शिकार बन जाते हैं। फिर प्लीजिंग एंशियस का मतलब है ज़िंदगी के सुख और दुख। फिर रिज़ाइन का मतलब है टू गिव अप और लास्टली वार्म प्रेसेंस का मतलब है warm environment of happy days. तो गाइस इसके ट्वेंटी फर्स्ट स्टांजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि किसी इलिटरेट राइटर ने या किसी अनपढ़ लेखक ने उसने उन गुजर गए गरीब लोगों के नाम को और उनके उम्र को उसने वहाँ उनके टोमस्टोन पर या उनके मेमोरियल पर इंस्क्राइब किया होता है या लिख दिया होता है, जिसमें कि कई सारे स्पेलिंग मिस्टेक्स होते हैं। और उसने यानी उस राइटर ने ऐसा इसलिए किया होता है ताकि उन गुजर गए गरीब लोगों को सम्मान दिया जा सके। यानी आप ये कह सकते हैं कि ये एक तरह का रिप्लेसमेंट था या ये एक तरह का सब्स्टिट्यूट था उन अमीर लोगों के इंस्क्रिप्शंस के, जिसमें कि काफ़ी लंबे लंबे और सैड से पोइटिक लैमेंटेशंस लिखे जाते हैं। तो उनके इस तरह के नाम और उनके उम्र बस एक तरह के उन लंबे पोइटिक लैमेंटेशंस का सब्स्टिट्यूट है। और इसके अलावा उस इलिटरेट राइटर ने उसने उनके टॉमस्टोन पर कुछ बाइबल से लिए हुए या बोरो किए हुए कोट्स भी लिखे होते हैं, ताकि इससे वो गांव के और बाकी के लोगों को, जो कि बहुत ही साफ़ और अच्छे दिल के इंसान होते हैं, तो वो उन्हें उन कोट्स के थ्रू ये शिक्षा दे सके या ये टीचिंग्स दे सके कि कैसे एक अच्छे इंसान की तरह या एक अच्छे क्रिश्चियंस की तरह इस दुनिया को छोड़ा जाता है मरते वक्त। फिर इसके ट्वेंटी सेकेंड स्टैंजा में पोएट अब हमसे एक सवाल पूछते हैं कि आखिर ऐसा कौन होगा, यानी ऐसा कौन व्यक्ति होगा जो कि अपने प्लेजरेबल और एंग्शियस लाइफ को छोड़ने के लिए या उसे गिव अप करने के लिए रेडी होगा बिना एक बार भी अपने उन वार्म एनवायरनमेंट्स को जो कि उसने क्रिएट किए होते हैं, तो बिना एक बार भी अपने उन वार्म एनवायरनमेंट्स को याद किए बिना या उसे देखे बिना, और वो भी स्पेशली तब जब उन्हें उन पुअर विलेजर्स की तरह भुला दिया जाए समय के साथ। तो इसका जवाब है कोई भी नहीं, क्योंकि कोई भी मटेरियलिस्टिक इंसान ये नहीं चाहेगा कि उसे उन पुअर विलेजर्स की तरह भुला दिया जाए और वो फॉरगेटफुलनेस का शिकार बन जाए। सभी यही चाहते हैं कि ये दुनिया उन्हें मरने के बाद भी याद रखे। फिर इसके अगले स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, On some fond breast the parting soul relies, some pious drops the closing eye requires. Even from the tomb the voice of nature cries, even in our ashes lives their wonted fires. तो इन लाइंस में सम फॉन्ड ब्रेस्ट का मतलब है कोई करीबी चाहने वाला दोस्त या रिश्तेदार। फिर पार्टिंग सोल का मतलब है समवन हु इज़ डाइंग, यानी कोई ऐसा व्यक्ति जो मरने वाला हो। फिर रिलाई का मतलब है किसी पर डिपेंडेंट रहना सपोर्ट के लिए। फिर सम पायस ड्रॉप्स का मतलब है टीयर्स ऑफ सिंपैथी, यानी दुख के कारण आंसू बहना। फिर वॉइस ऑफ नेचर क्राइज का मतलब है कि मरने के बाद भी एक इंसान की नेचुरल डिज़ायर होती है कि लोग उसे याद करें, तो वो कभी भी ख़त्म नहीं होता है। और वांटेड फायर्स का मतलब भी सेम वही एक नेचुरल डिज़ायर है कि लोग उनके मरने के बाद भी उन्हें याद करें। तो गाइस, इस ट्वेंटी थर्ड स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि जब एक व्यक्ति दुनिया छोड़कर जाने वाला होता है या मरने वाला होता है, तो तब उस व्यक्ति की ये इच्छा होती है कि उसका कोई करीबी दोस्त या रिश्तेदार उसके पास आकर बैठे, यानी जो व्यक्ति उसके दिल के काफ़ी करीब हैं तो वो उसके पास आकर बैठे, उसके साथ थोड़ा समय बिताएं, उसे कंफर्ट प्रोवाइड करे, उसके जाने के गम में थोड़ा आंसू भी बहाएं, ताकि इससे उस मरते हुए व्यक्ति को थोड़ा दिलासा मिल सके। बट उसके मरने के बाद भी एक इंसान की नेचुरल डिज़ायर होती है कि उसके मरने के बाद भी लोग उसे याद करें, तो ये चीज़ फिर भी लोगों को थोड़ा बहुत फील होता है। बट जब उस इंसान की बॉडी या उसके शरीर को जला दिया जाता है और उसकी बॉडी धूल या राख में बदल जाती है, तो उसके बाद भी उस व्यक्ति के जीवित रहते, यानी जब वो व्यक्ति ज़िंदा था तो जब उस व्यक्ति के जीवित रहते जो उसके शरीर में, जो उसके मन में जो इच्छाएं थी कि लोगों के द्वारा याद किए जाने की, तो इस डिज़ायर को एक्सप्रेशन देने के लिए लोग फिर क्या करते हैं कि लोग उस व्यक्ति के टॉमस्टोन पर या उसके मेमोरियल पर वो कुछ इंस्क्रिप्शंस लिख देते हैं, जिससे कि फिर बाकी जो लोग उसके कब्र के पास से गुजरते हैं तो वो फिर उसे याद करते हैं।
फिर इसके अगले दो स्टैंजाज में पोएट ये लिखते हैं, For thee, who mindful of the unhonored dead, dost in the lines their artless tale relate. If chance by lonely contemplation led, some kindred spirit shall inquire thy fate. Happily some hoary-headed swain may say, often have we seen him at the peep of dawn, brushing with hasty steps the dews away to meet the sun upon the upland lawn. तो इन लाइंस में फॉर दी जो यहाँ पर लिखा हुआ है तो इससे पोएट अपने आप को रेफ़र कर रहे हैं। That means poet is referring to himself, जबकि अक्सर ऐसा होता है कि इसका मतलब यू होता है, दी का मतलब यू होता है, बट इस बार पोएट यहाँ पर अपने आप को रेफ़र कर रहे हैं। फिर दोस्त का मतलब है डस, फिर आर्टलेस टेल रिलेट का मतलब है story of their simple life, जिसे कि पोएट ने अपने लाइंस में या इस पोएम में मेंशन किया हुआ है। फिर बाय लोनली कंटेम्पलेशन लेड का मतलब है कि अगर बाय चांस कोई व्यक्ति अकेले थोड़ा समय बिताने के लिए या थोड़ा मेडिटेटिव जोन में जाने के लिए कोई व्यक्ति उनके कब्र के पास से गुजर रहा हो तो। फिर किंडर्ड स्पिरिट का मतलब है सेम काइंड ऑफ स्पिरिट, यानी पोएट की तरह ही कोई सेम स्पिरिट या इंटरेस्ट वाला व्यक्ति। फिर इंक्वायर डाई फेट का मतलब है कि हो सकता है कि कोई व्यक्ति जो कि वहाँ से गुजर रहा हो, यानी पोएट के डेथ के बाद हो सकता है कि कोई व्यक्ति वहाँ से गुजर रहा हो और वो व्यक्ति उनके कब्र को देखकर वो वहाँ आसपास किसी गांव वाले से या किसी विलेजर से वो पोएट के बारे में कुछ पूछने लगे। फिर हैप्पीली सम होरी हेडेड स्वेन का मतलब है परहैप्स कोई एजेड विलेजर या कोई सफ़ेद बालों वाला कोई किसान। फिर ब्रशिंग विथ हेस्टी स्टेप्स का मतलब है जल्दी जल्दी या तेज़ी से चलना, और अपलैंड लॉन का मतलब है पहाड़ी का सबसे ऊंचा जो घास वाला जो एरिया होता है, जो ग्रासी लैंड होता है वो। तो अब गाइस इसके ट्वेंटी फोर्थ स्टांजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि उन्होंने यानी पोएट ने उन पुअर रस्टिक विलेजर्स के सिंपल स्टोरी को उन्होंने अपने इस पोएम में इसलिए नरेट किया है या उसके बारे में मेंशन किया है क्योंकि इस पोएम के थ्रू वो उन गरीब किसानों को या वो उन पुअर अनऑनर्ड विलेजर्स को वो एक तरह से सम्मान देना चाहते हैं और प्लस वो अपने मन में वो उनके लिए काफ़ी पिटी और सिंपैथी फील करते हैं। इसलिए उन्होंने इस पोएम को लिखा है ताकि इससे उन अनऑनर्ड लोगों को एक सम्मान मिले और उनकी मेमोरी हमेशा हमेशा के लिए हमारे दिमाग में अमर हो जाए। बट फिर पोएट आगे ये भी कहते हैं कि हो सकता है कि किसी दिन उनके तरह ही कोई और व्यक्ति जो कि उनके तरह ही सेम स्पिरिट वाला और या सेम स्वभाव वाला व्यक्ति हो और जो कि वहाँ थोड़ा अकेले समय बिताने के लिए आया हो, तो हो सकता है कि वैसे ही कोई व्यक्ति वहाँ से गुजर रहा हो, उस ग्रेवयार्ड से, उस कब्रिस्तान से गुजर रहा हो और वो पोएट के मरने के बाद वो उनके कब्र को देखकर यानी फ्यूचर में कभी जब पोएट की कभी मृत्यु हो जाए तो वो व्यक्ति या फिर कोई और व्यक्ति वहाँ से गुजर रहा हो, कोई स्ट्रेंजर वहाँ से गुजर रहा हो पोएट के कब्र के पास से, तो वैसा कोई व्यक्ति जब पोएट के कब्र को देखे तो हो सकता है कि वो व्यक्ति जो है वो वहाँ मौजूद किसी और गांव वालों से या किसी और बुज़ुर्ग किसान से वो पोएट के बारे में कुछ पूछे।
जैसे कि पोएट अभी खुद वो दूसरे गांव के किसानों से या विलेजर्स से सवाल पूछ रहे हैं उन पुराने गुजर गए लोगों के बारे में, तो वैसे ही पोएट के भी गुजर जाने के बाद कोई उनके बारे में भी आकर उन विलेजर्स से या उन किसानों से कुछ सवाल पूछ सकते हैं। फिर इसके ट्वेंटी फिफ्थ स्टांजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि मे बी वो अनजान सा भटकता हुआ व्यक्ति वो पोएट के कब्र को देखकर वो किसी और दूसरे आदमी से पोएट के बारे में कुछ पूछने लगे, तो मे बी फिर कोई बूढ़े से सफ़ेद बालों वाले किसान वो उस अनजान व्यक्ति को उसके सवाल के जवाब में ये बताते उसे कि वो अक्सर, यानी वो बूढ़े जो व्यक्ति हैं, जो बूढ़े जो किसान हैं, तो वो अक्सर पोएट को सुबह सुबह घास के मैदान से होते हुए वो पोएट को जाते हुए देखते और पोएट अक्सर काफ़ी जल्दी में वो पहाड़ी के उस ऊंचे घास वाले मैदान तक पहुंचने की कोशिश करते सूरज निकलने से पहले तक। फिर इसके अगले स्टांजा में पोएट ये लिखते हैं, There at the foot of yonder nodding beech that reached its old fantastic roots so high, his listless length at noontide would he stretch and pore upon the brook that babbles by. तो इन लाइंस में देयर का मतलब है ऑन दैट अपलैंड लॉन, यानी उस पहाड़ी के ऊपर जो घास का मैदान होता है या जो ग्रासी टॉप होता है वो। फिर at the foot of yonder nodding beech का मतलब है कि उस पहाड़ी के ऊपर जो घास का मैदान होता है तो उस घास के मैदान में एक बीच नाम का पेड़ होता है जिसकी लंबी लंबी शाखाएं या ब्रांचेस नीचे की तरफ झूल रही होती हैं, लटक रही होती हैं। फिर that reaches its old fantastic roots so high का मतलब है कि वो बीच नाम के पेड़ के जड़ें होती हैं तो वो आपस में इतने उलझे हुए होते हैं, इतने ट्विस्टेड होते हैं कि उनका शेप काफ़ी अजीब सा लगता है, काफ़ी क्यूरियस लगता है देखने में। और प्लस उस बीच की जड़ें या रूट्स ज़मीन से थोड़ा ऊपर बाहर की ओर निकले होते हैं, थोड़ा ऊपर की ओर उठे होते हैं, जैसा कि आप लोग इमेज में देख सकते हैं। फिर लिस्टलेस लेंथ का मतलब है कि अपने बॉडी को थोड़ा लेज़ी मैनर में उसे अच्छे से स्ट्रेच करके उस पेड़ के नीचे लेटे रहना। और lastly pore upon the brook that babbles by का मतलब है कि पास में ही बह रहे किसी नदी को आराम से बैठकर देखना, जो कि बहने के साथ साथ या फ्लो करने के साथ साथ एक प्लीजेंट साउंड को भी प्रोड्यूस कर रही हो। तो अब गाइस इसके ट्वेंटी सिक्स स्टांजा में पोएट यहाँ पर अपने पिछले वाले डिस्क्रिप्शन को ही कंटिन्यू करते हैं, जहाँ पर उस गांव का कोई बुजुर्ग किसान वो उस अजनबी व्यक्ति के इंक्वायरी का या उनके सवाल का, यानी पोएट की लाइफ से रिलेटेड इंक्वायरी का वो बुजुर्ग व्यक्ति जवाब दे रहे होते हैं। और वो बुजुर्ग व्यक्ति ये कहते हैं कि उन्होंने पोएट को दोपहर के समय, उन्होंने पोएट को उस पहाड़ी के ऊपर जो घास के मैदान में जो बीच ट्री है, तो वो पोएट को अक्सर वहाँ दोपहर के समय उन्हें आइडियली लेटा हुआ देखते थे उस बीच नाम के पेड़ के नीचे, उस बीच नाम के ट्री के नीचे।
जिसकी शाखाएँ, जिसकी ब्रांचेस इतनी लंबे लंबे होते थे कि उसकी जो शाखाएँ हैं वो नीचे की ओर लटक रही होती हैं और उस पेड़ की शाखाएँ या उस बीच ट्री के ब्रांचेस आपस में ही इतने उलझे हुए होते हैं कि वो दिखने में काफ़ी अजीब से लगते हैं और उन्होंने एक अजीब सा शेप ले लिया होता है। और इसके अलावा पोएट वहाँ पास से ही होकर बह रहे किसी नदी को या किसी ब्रूक को भी बैठकर देख रहे होते हैं, जो कि काफ़ी प्लीजिंग साउंड को प्रोड्यूस करता है बहते हुए या फ्लो करते हुए। फिर इसके अगले स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, Hard by yon wood, now smiling as in scorn, muttering his wayward fancies he would rove, now drooping woeful wan like one forlorn, or crazed with care, or crossed in hopeless love. तो इन लाइंस में हार्ड बाय यॉन का मतलब है close to a nearby wood और फॉरेस्ट, यानी पास है किसी फॉरेस्ट में या जंगल में। फिर स्माइलिंग एज इन स्क्रॉन का मतलब है अजीब से डिसरिस्पेक्टफुल मैनर में किसी चीज़ को सोचकर स्माइल करना। फिर मटरिंग हिज वेवर्ड फैंसीज का मतलब है अपने आप से ही खुद के आइडियाज़ को डिस्कस करना या अपने आप में ही बड़बड़ाना, जैसे कि सरफिरे या पागल लोग करते हैं। फिर ही वुड रोव का मतलब है ही वुड रोम अबाउट, यानी पोएट उन जंगलों के पास में वो वहाँ भटकते रहते थे। फिर now drooping woeful wan like one forlorn का मतलब है कि कभी-कभी पोएट बिल्कुल सैड से मायूस होकर वो अपना हुलिया ऐसे बना लिया करते जैसे कि वो बहुत ही ख़राब या पिटिफुल कंडीशन में है। फिर क्रेज विथ केयर का मतलब है कोई ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत एनजाइटी से या परेशानी से गुजर रहा हो। और क्रॉस इन होपलेस लव का मतलब है that sometimes poet look like a frustrated lover, यानी कभी-कभी पोएट किसी डिसअपॉइंटेड या फ्रस्ट्रेटेड लवर की तरह दिखाई पड़ते जिनके लव का या रिलेशनशिप का कोई फ्यूचर ना हो। तो अब गाइस इसके ट्वेंटी सेवेंथ स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि वो गरीब किसान, वो उस भटकते हुए अजनबी व्यक्ति से वो पोएट के बारे में आगे ये कहते हैं कि उन्होंने, यानी उस गरीब किसान ने, उन्होंने पोएट को अक्सर काफ़ी बार पास के ही एक छोटे से जंगल में या फॉरेस्ट में यहाँ वहाँ भटकते हुए देखा है। फिर कभी-कभी उन्होंने पोएट को काफ़ी अजीब तरीके से डिसरिस्पेक्टफुल मैनर में उन्होंने पोएट को कुछ सोच कर हँसते हुए देखा है। फिर कभी-कभी तो उन्होंने पोएट को खुद से ही बातें करते हुए या अपने आप में ही बड़बड़ाते हुए भी देखा है। और कभी-कभी तो पोएट अपना हुलिया इस तरह से बना लिया करते जैसे कि वो बहुत ही सैड, डिप्रेस से और लोनली से हैं और उनकी कंडीशन बहुत ही ख़राब और पिटिफुल टाइप की है। और कभी-कभी तो पोएट अपना हुलिया ऐसा भी बना लिया करते जैसे कि वो कोई फ्रस्ट्रेटेड या डिसअपॉइंटेड लवर हों जिनके लव का या रिलेशनशिप का कोई फ्यूचर ना हो और वो बर्बाद हो गए हों। फिर इसके अगले दो स्टैंजाज में पोएट ये लिखते हैं, One morn I missed him on the accustomed hill, along the heath and near his favorite tree. Another came, nor yet beside the rill, nor upon the lawn, nor at the wood was he. The next with dirge due in sad array, slow through the church way path we saw him borne. Approach and read, for thou canst read the lay, graved on the stone beneath yon aged thorn.
तो इन लाइंस में वन मॉर्न का मतलब है वन मॉर्निंग या एक सुबह, फिर I missed him on the custom hill का मतलब है कि एक सुबह पोएट अपने उस यूजुअल हिल पे या उस पहाड़ी पे जहाँ पर वो मौजूद रहते हैं तो वो वहाँ पर नहीं थे या वो वहाँ से गायब थे। फिर अलॉन्ग द हीथ का मतलब है अलॉन्ग द ग्रासलैंड या घास के मैदानों के पास से। फिर अनदर केम का मतलब है पासिंग ऑफ अनदर डे यानी एक और दिन का गुजर जाना। फिर विथ डर्ज ड्यू का मतलब है कि अक्सर जब लोग एक साथ एकत्रित होकर या जमा होकर वो किसी गुजर गए व्यक्ति के फ्यूनरल सॉन्ग्स में पार्टिसिपेट करते हैं। फिर सैड अरे का मतलब है मॉर्नफुल प्रोसेशन या शोक यात्रा। फिर बॉन्ड का मतलब है कैरिड यानी ले जाया जाना। फिर अप्रोच का मतलब है कब्र के नज़दीक जाना। फिर द ले का मतलब है कोई पोइटिक लैंग्वेज। और लास्टली एज थॉर्न का मतलब है कोई बहुत ही पुराना सा रफ सा पेड़ या ट्री। तो अब गाइस इसके ट्वेंटी एट्थ और ट्वेंटी नाइन्थ स्टांजा में वो बुज़ुर्ग किसान वो उस अजनबी व्यक्ति से आगे पोएट के बारे में ये कहते हैं कि एक सुबह उन्होंने पोएट को उनके यूजुअल स्पॉट के पास या हिल के पास, यानी जहाँ पर पोएट उन पहाड़ियों के ऊंचाइयों में जो घास के मैदान मौजूद थे और जहाँ पर वो बीच नाम का उनका फेवरेट पेड़ भी मौजूद था, तो एक सुबह वो बुज़ुर्ग व्यक्ति नोटिस करते हैं कि पोएट अपने उस यूजुअल स्पॉट के पास नहीं मौजूद थे या नहीं थे। और फिर इसी तरह से एक और दिन भी गुजर गया और उन बुज़ुर्ग किसान को उन्हें ना तो पोएट उन नदियों के पास दिखे, ना ही उन घास के मैदानों के पास और ना ही उन जंगलों के पास में। और फिर फाइनली तीसरे दिन जाकर या तीसरे सुबह वो बुज़ुर्ग व्यक्ति ये विटनेस करते हैं या ये देखते हैं कि पोएट की सडनली डेथ हो चुकी है और उनके बॉडी को कोफिन में डालकर कुछ लोग उसे धीरे-धीरे करके Churchyard की तरफ या चर्च के पास वाले कब्रिस्तान की तरफ वो पोएट की डेड बॉडी को लेकर जा रहे होते हैं। और प्लस लोग उस शोक यात्रा के दौरान या उस मॉर्नफुल प्रोसेशन के दौरान कुछ लोग फ्यूनरल सॉन्ग्स को भी गा रहे होते हैं। और फिर बाद में वो बुज़ुर्ग किसान वो बाकी लोगों से या उस अजनबी व्यक्ति से वो उनसे ये कहते हैं कि वो खुद वहाँ जाकर वो पोएट के टोमस्टोन को या उनके मेमोरियल को नज़दीक से जाकर पढ़ें, जो भी उस पुराने से पेड़ के नीचे मौजूद पोएट के ग्रेवस्टोन में या उनके कब्र में लिखा गया हो। तो वो बुज़ुर्ग किसान वो उस अनजान व्यक्ति से वो उसे खुद पोएट के ग्रेवस्टोन के पास जाकर पढ़ने के लिए कहते हैं, क्योंकि उनका ये मानना था कि वो अनपढ़ हैं और वो पोएट के ग्रेवस्टोन पे क्या लिखा है वो उसे नहीं पढ़ सकते हैं। और अब फाइनली हम चलते हैं इस पोएम के एपिटाफ पोर्शन की ओर। एपिटाफ यानी जो लाइंस या जो इंस्क्रिप्शंस एक व्यक्ति के गुजर जाने पर उसके ग्रेव स्टोन पर लिखे जाते हैं तो उसे ही हम एपिटाफ कहते हैं। तो इसके थर्टीएथ स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, Here rests his head upon the lap of earth, a youth to fortune and to fame unknown. Fair science frowned not on his humble birth, and melancholy marked him for her own.
तो इन लाइंस में here rest his head upon का मतलब है here in this grave lies a young buried man, यानी उस चर्च के पास कब्रिस्तान में पोएट अपने कब्र में लेटे होते हैं आफ्टर हिज डेथ। फिर फेम अननोन का मतलब है दैट उन्हें कभी भी नाम और शोहरत नहीं मिली and he was a poor man. फिर साइंस फ्राउन नॉट का मतलब है that knowledge and science did not rebuked him और डिसफेवर्ड हिम, यानी उनके हम्बल ओरिजिन या कॉमन फैमिली से होने के बावजूद भी उन्होंने नॉलेज को, ज्ञान को हासिल किया और वो एक स्कॉलर और पोएट बने। फिर melancholy marked him for her own का मतलब है that he was a child of sadness, यानी वो काफ़ी दुखी दुखी और डिप्रेस से रहते थे। तो गाइस इसके थर्टीएथ स्टांजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि वो अनजान व्यक्ति जब उस बुज़ुर्ग किसान के कहने पर वो जब पोएट के कब्र के पास गया तो वहाँ पर पोएट के कब्र में या उनके ग्रेवस्टोन पर ये लिखा हुआ था दैट उस Churchyard के ज़मीन में या उस Churchyard के कब्र में एक ऐसा नौजवान व्यक्ति लेटा हुआ है जिसने ना तो कभी नाम और शोहरत हासिल किया और ना ही अच्छा फॉर्चून बनाया। वो एक आम परिवार से या एक कॉमन फैमिली से बिलोंग करता था, बट फिर भी उन्होंने नॉलेज को या एडुकेशन को हासिल किया और वो एक स्कॉलर या एक पोएट बने। बट इन सब के अलावा वो मेलनकली या सैडनेस के बेटे थे, यानी वो हमेशा ही सैड और डिप्रेस से रहा करते थे। और अब फाइनली इसके आखिरी दो स्टैंजाज में पोएट ये लिखते हैं, Large was his bounty and his soul sincere. Heaven did a recompense as largely send. He gave to misery all he had, a tear. He gained from heaven that was all he wished, a friend. No further seek his merits to disclose, or draw his frailties from their dread abode. They are alike in trembling hope repose, the bosom of his father and his God. तो गाइस अब इसके थर्टी फर्स्ट स्टांजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि उनके उस मेमोरियल में या उनके उस ग्रेवस्टोन में आगे ये लिखा हुआ था कि पोएट एक काफ़ी जनरस यानी दयालु और सच्चे दिल के इंसान थे और गॉड ने उन्हें उनके इसी अच्छाई के लिए या उनके इसी गुड क्वालिटी के लिए गॉड ने उन्हें रिवॉर्ड या गिफ्ट भी दिया। और पोएट के पास जो भी कुछ था अपने दुख को, अपने मिजरी को देने के लिए, तो वो थे सिर्फ उनके आंसू। तो उन्होंने अपने आंसुओं को भी अपने दुख को समर्पित कर दिया और फिर गॉड ने उन्हें वो दिया जिसकी वो हमेशा ख्वाहिश करते थे, यानी गॉड ने उन्हें एक सच्चा दोस्त दिया। तो यहाँ पर पहली बार पोएट अब अपने बेस्ट फ्रेंड रिचर्ड वेस्ट को मेंशन करते हैं और उनके बारे में बात करते हैं। और अब फाइनली इसके लास्ट स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि उनके उस मेमोरियल के एंड में ये लिखा होता है कि अब इस चीज़ के बारे में डिस्कस करना एक बिल्कुल ही यूजलेस अटेम्प्ट है कि पोएट के अंदर क्या अच्छाइयाँ थी और उनके अंदर क्या वीक पॉइंट्स थे। तो अब ये सब चीज़ें डिस्कस करना बिल्कुल ही वेस्ट है क्योंकि पोएट की अब डेथ हो चुकी थी और वो अब कब्र में अपने लेटे हुए थे। तो अब उनके अंदर जो भी कुछ अच्छे क्वालिटीज़ थे तो उन्हें गॉड रिवॉर्ड करेंगे और उनके अंदर जो भी फॉल्ट्स थे या गलतियाँ थी तो उन्हें भी गॉड ही फॉरगिव या माफ़ करेंगे क्योंकि वो अब अपने हेवनली फादर गॉड के पास जा चुके हैं।
तो इस तरह से फाइनली इतनी लंबी पोएम ख़त्म होती है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें इसे अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.